जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, एक मामला ऐसा जो इंडिया की नेशनल यूनिटी और इंटीग्रिटी से जुड़ा हुआ है और उस नेशन की जो नेशनल इंटीग्रिटी से जुड़ा है, इसमें खासकर मामला आज के दिन आरएसएस का है। आरएसएस प्रमुख ने कुछ बयान दिया, उस बयान के बारे में मुस्लिम्स के मामले में ये बयान है और उस बयान का जो रिप्लाई Owaisi ने किया उसके ऊपर एक डिस्कशन है। तो दोस्तों, ये पूरा का पूरा मामला है क्या, किस तरीके से है, ये सब चीज़ें हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आप आईएएस पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी zero to hero series join कर सकते हैं। ये आपके लिए एक रामबाण है यूपीएससी की प्रिपरेशन शुरू करने के लिए। यूपीएससी का रामबाण है जिसमें एनसीईआरटी के बेसिक्स अच्छे तरीके से करवाए जाएंगे, क्योंकि किसी भी एंट्रेंस एग्जाम, खासकर आईएएस पीसीएस के एग्जाम के लिए बिना एनसीईआरटी के लिए आप सोच भी नहीं सकते। ऐसे में आपको इस जीरो टू हीरो सीरीज का फायदा मिलेगा, जिससे पीटी का 100% और मेंस का लगभग 40% आपको हम प्रिपरेशन इसी जीरो टू हीरो सीरीज में करवा देंगे। अब बात आ जाती है फीस की, तो दोस्तों 500 रुपीज़ पर मंथ की हमने इसकी एक बहुत ही नॉमिनल फीस रखी है। तो जितना जल्दी हो सके आप इन नंबर्स पर कॉल करके हमारे इन बैचेस में शामिल हो, कहीं कोर्स आगे ना निकल जाए। मिस्ड कॉल भी कर देंगे तो हम अपने आप कॉल बैक कर लेंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब आ जाते हैं दोस्तों टॉपिक पे। टॉपिक है मोहन भागवत जी का एक बयान। आरएसएस प्रमुख, आरएसएस अपने आप में एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिससे पाकिस्तान खूब जबरदस्त लेवल पर चिढ़ता है। उनके कुछ बयान आए हैं, उन बयानों में एक मॉब लिंचिंग के ऊपर भी है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी के ऊपर भी है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी के साथ अलग-अलग है। तो पहले इन दो चार बयानों को सुन लेते हैं, फिर Owaisi के उस क्वेश्चन मार्क या रिप्लाई को सुन लेते हैं, और जब ये दोनों के दोनों चीजें आ जाएंगी फिर एक न्यूट्रल एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, असलियत में सबसे पहले ये समझ लीजिए डॉक्टर मोहन भागवत हैं कौन। आरएसएस के प्रमुख, आरएसएस दुनिया का सबसे बड़ा नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन। अब इसके प्रमुख हैं जो अपने आप को, मतलब आरएसएस अपने आप को एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन कहता है, जो कि है। ये आप इसकी पॉलिटिकल विंग हो सकती है या एक ऐसी पार्टी, उसे पॉलिटिकल विंग भी नहीं कहेंगे, बल्कि एक ऐसी पार्टी जो कि आरएसएस के सपोर्ट से आगे बढ़ती है या आरएसएस का सपोर्ट उसको सबसे ज्यादा होता है। अब ऐसे में बीजेपी, तो पॉलिटिकल पार्टी के मामले में बीजेपी एक विंग है जिसमें आरएसएस अपने काडर से कुछ लोगों को भेजता है। अगर आप ओवरऑल व्यू में देखेंगे तो ये नॉर्मली किसी भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइज, कोई भी जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो ऐसा करती है। बहुत सारी सोशल ऑर्गेनाइजेशन मुस्लिम्स के अंदर भी हैं जो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को अपने इन्फ्लुएंस के दम पर दूसरी किसी पार्टी में सेटल अप करवाती हैं और उसको टिकट दिलवा के आगे बढ़ाती हैं।
तो आरएसएस, आरएसएस एक कॉम्प्रिहेंसिव ऑर्गेनाइजेशन, इसका अपने आप में एक मुस्लिम राष्ट्रीय मंच भी है जिसका काम मुस्लिम्स को आरएसएस से जोड़ना है। अब तो सवाल यही है और मामला भी यही है कि आरएसएस प्रमुख ने यह बयान कहां दिया जिसके ऊपर ये बवाल क्रिएट कर दिया Owaisi ने। आरएसएस प्रमुख ने यह बयान दिया मुस्लिम जागरण मंच जो राष्ट्रीय मंच है और मुस्लिम जागरण मंच जो है उसका एक एनुअल फंक्शन हो रहा था गाजियाबाद के अंदर। वहां डॉक्टर जो मनमोहन, जो मोहन भागवत है उन्होंने बयान दिया और उनके कुछ जो क्लिप्स हैं वो ये हैं, जो, जो छोटी-छोटी लाइनें कि हिंदू मुस्लिमों के पूर्वज एक हैं, हमारा डीएनए एक है, पूर्वज एक हैं, डीएनए एक है, तो हम सब एक हैं और हिंदुस्तान में रहने वाला हर व्यक्ति हिंदू है। इस लाइन को अंडरलाइन कीजिएगा, ये ही बवाल का सबसे मेन कारण है कि हिंदुस्तान में हर रहने वाला हर व्यक्ति हिंदू है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे गांधी जी राम राज्य की बात करते थे, उसमें राम को भगवान राम माना गया या एक ऐसा राज्य जो सबके लिए समान है और हर कोई उसमें खुश था। ये कंट्रोवर्सी है। गांधी जी जैसे सेक्युलर व्यक्ति भी अगर राम राज्य की बात करते हैं तो वो वहां पर भी तो कंफ्यूजन है। वहां अगर रेडिकल मुस्लिम लीडर्स Owaisi जैसों से ही पूछेंगे तो वो गांधी के राम राज्य को भगवान राम के राज्य से वो करते हैं और वो भी कहीं ना कहीं घुमा फिरा के उसे भी हिंदू राष्ट्र से ही जोड़ने की कोशिश करेंगे। ऐसा ही कुछ ये वाला बयान है। जो आरएसएस का इस मामले में पर्सपेक्टिव है दोस्तों, वो ये होता है नॉर्मली, देखो इसमें आप लोग मेरे ऊपर बहुत सारे एलिगेशन लगा सकते हैं, लेकिन मेरा मानना ये है अगर एक न्यूट्रलिस्टिक वे में कोई हिंदू मुस्लिम एकता की बात कर रहा है तो हमें उस हिंदू मुस्लिम एकता के बारे में पूरे तरीके से समझना चाहिए कि वो इंसान कहना क्या चाहता है, और बिना उस मतलब बिना ढंग से एनालिसिस किए सिर्फ और सिर्फ उसकी शक्ल देख के हम ये कह ले कह दें, या फिर जो मामले गलत तरीके से प्रोजेक्ट हो रहे हैं उसके मामले में हम ये कह दें कि वो तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन ही गलत है, तो उसके ऊपर बयान आएगा। उसके ऊपर मैं सारा एनालिसिस कर रहा हूं, वो गलत है, ठीक है। अब आप समझिए, और खासकर ये क्योंकि मुस्लिम मंच पर जाकर बोलना ये अपने आप में एक बात होती है कि आप ये कहें कि सारे हिंदू हैं। यहां हिंदू के भारत में रहने वाला हर व्यक्ति हिंदू है, इसका मतलब ये नहीं कि कोई हिंदू धर्म, क्योंकि अगर आप अपने दिल से पूछ कर देखेंगे, जो एक आम हिंदू से भी पूछेंगे तो वो अपने आप को अलग-अलग पंथों का बताएगा और कॉम्प्रिहेंसिव वे में कहेगा I am Hindu. Hindu एक राष्ट्र की भावना है, हिंदू इज अ नेशन. जो भी इस भारत की भूमि पर रहता है वो हिंदू है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान। और इसकी पैरवी मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदुस्तान में रहकर कीजिएगा, इसकी पैरवी जाकिर नाइक जैसा एक अल्ट्रा मतलब जिसे कहते हैं कि रेडिकल पर्सन भी इस बात को मानता है कि हिंदुस्तान में रहने वाला हर व्यक्ति हिंदू है, और बाकायदा उसके बयान आपको कई जगह पर मिलेंगे। और उसने इस चीज़ का ओरिजिन ऑफ this word भी बताया, क्योंकि मैं जाकिर नाइक को रेफरेंस की फॉर्म में इसलिए नहीं ले रहा कि मतलब इसलिए ले रहा हूं कि वो एक एक्सट्रीम इस्लामिस्ट पर्सन अगर मान के चलें तो वो भी इस चीज़ को अगर मान रहा है तो उसके पीछे का लॉजिक समझिए। बाकी वो ये पॉलिटिकल जो पॉलिटिक्स जो कर रहे हैं उसको अलग देखेंगे। असलियत में हिंदू शब्द सिंधु से मिलकर बना है और ये असलियत में अरब और ईरान यानी पार पर्शिया जो होता था वो लोग इस हिंद सिंधु नदी के पार जो हिंदुस्तान है, यहां वो लोग इस सिंधु नदी, ये है सिंधु, इंडस रिवर, इसे सिंधु कहा गया। इस सिंधु के पार रहने वाला जो भी व्यक्ति है उसका ओरिजिन जो भी हो, धर्म कुछ भी हो, उसी को हिंदू कहा गया। और असलियत में यहां यह समझिए, इसी को हिंदू कहा गया। जो आरएसएस है उसका मानना यही है, उसका मानना कभी भी राम के नाम पर बहुत ज्यादा नहीं है। और आरएसएस को अगर आप देखेंगे, भले ही उसकी एक विंग विश्व हिंदू परिषद आगे बढ़ा रही है आरएसएस और राम राज्य के मामले में, लेकिन यहां जो अब ये कहा गया कि जो भी हिंदुस्तान में रहने वाला है वो हिंदू है, तो उसका मतलब आप एक एथनिसिटी से देखिए कि जो भी भिन्न भिन्न लोग हैं सारे, क्योंकि हमारा डीएनए सब कुछ सबका सेम है, तो हम हिंदू हैं। क्योंकि अगर आप देखें तुर्क जो आए वो कुछ हजार में आए थे, तुर्क जो आए वो कुछ हजार में आए थे, उसके बाद अफगान जो आए वो भी कुछ हजार में आए थे, जो भले ही अब लाख हो गए हों। और उसके बाद जो मुगल आए वो भी बहुत ज्यादा नहीं आए, वो भी कुछ हजार या मैक्सिमम अस्सी नब्बे हजार थे। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ये लोग बड़े जो क्लैंस आए ये सिर्फ और सिर्फ कुछ हजारों की संख्या में आए, जो अगर टोटल मिला लिया जाए आज भी इनकी पॉपुलेशन दो से तीन करोड़ के बीच में ही रहेगी। बाकी जो पोर्शन है वो सारे का सारा वो लोग हैं जो हिंदुस्तान के अंदर ही हिंदू समाज में ही रहा करते थे, हिंदू समाज का हिस्सा होते थे और हिंदुस्तान के समाज का हिस्सा होते थे, और उन्होंने अपना पंथ बदल लिया, अपनी पूजा पद्धति बदल ली और पूजा पद्धति बदल के वो हिंदू मुसलमान हो गए। अब इसे अब अगले पोर्शन में अगर आप इनके पूरे बयान को देखें तो हिंदू मेजॉरिटी देश में इस्लाम को मतलब खतरा है ऐसा बताने वालों को बरगला रहे हैं, वो एक मामला अलग है। अब एक लाइन जो बड़ी अच्छी लगी वो ये कि जो ये कहते हैं कि मुसलमानों को, मुस्लिमों को यहाँ जगह नहीं, वो हिंदू नहीं, ये बयान बहुत अच्छा है कि मुस्लिमों को जहां यहां जगह नहीं वो हिंदू नहीं, ये भी ठीक है। और विरोधी विचारों का होना समाज की प्रगति की निशानी है, जिस इससे हमारा समाज नहीं बिखरता बल्कि इससे हमारा समाज एक साथ आकर खड़ा होता है। ये हिंदुस्तान में रहने वाले जितने भी लोग हैं, जो हिंदू हैं, हिंदू मीन्स जितने भी लोग हैं वो सभी हिंदू हैं, और वहाँ हमारी एक व्यवस्था उभर कर आती है कि हम लोग आर्ग्यू करते हैं लेकिन अपने विरोधियों को कभी समाप्त नहीं करते, अपने विरोधी को भी इंसान समझकर अपने साथ रखते हैं, और ये प्रवृत्ति शुरू से रही है, ठीक है। और उसके बाद एक वर्ड के हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र है, इसमें जो मैंने हिंदू शब्द बताया वो गौ माता पूज्य है, लेकिन लिंचिंग करने वाले हिंदुत्व के खिलाफ जा रहे हैं, कानून के जरिए उनका निपटारा होना चाहिए। ये भी एक क्लियर वर्ड्स में कि देखो मॉब लिंचिंग इस हिंदुस्तान का सबसे बड़ा कलंक है, और क्लियर वर्ड्स में आरएसएस प्रमुख इसको विरोध कर रहे हैं। एक वर्ड और जो इन्होंने लाइन इस्तेमाल कर बोली वो ये कि हिंदू मुस्लिम एकता एक भ्रामक शब्द है। ये बिल्कुल साफ बात है भाई, एकता तब होगी ना जब आप दोनों को अलग करोगे कि चल यार तू और मैं अलग अलग हैं लेकिन चल साथ रह लेंगे, हम एक रहेंगे। हम एक हैं इसे कहने की जरूरत नहीं है अगर आप दिल से जुड़े हुए हो। भाई दो भाई एक ही हैं ये तभी कहा जाता है जब उनके बीच में किसी तरीके का डिफरेंस हो। हस्बैंड वाइफ एक साथ रह रहे हैं, उनके इंटरेस्ट समान है, ये कोई बता सकता है कि हस्बैंड और वाइफ के इंटरेस्ट समान है? दोनों के इंटरेस्ट समान हैं, बाय नेचर समान है। दो भाइयों के, भाई बहन के, परिवार के इंटरेस्ट समान है। तो जब आप ये कहना शुरू कर देते हो परिवार में यूनिटी होनी चाहिए, वो यूनिटी तभी कहलाई जाती है जब परिवार में डिफरेंसेस क्रिएट हो चुके हों या हो रहे हों। अपने दिल से इस चीज की गहराई को सोचकर देखिए कि एक परिवार में बार बार कहना पड़ रहा है कि अगर हम सब एक रहेंगे तो इकट्ठा रहेंगे तो अच्छा रहेगा, इसका मतलब यह है कि कुछ ना कुछ दरार है। और इसी चीज की तरफ इशारा किया गया कि हिंदू मुस्लिम एकता में फर्क आ रहा है, दरार क्रिएट हो रही है। अगर हिंदू मुस्लिम एकता में दरार क्रिएट का ये एक भ्रामक शब्द है, दोनों अलग नहीं बल्कि एक ही हैं। जब दोनों मानते हैं कि अलग हैं तभी संकट होता है। यह बयान मुझे बड़ा पसंद आया। और वहीं के लोकतंत्र में हिंदू या मुस्लिम प्रभुत्व नहीं हो सकता, प्रभुत्व की राजनीति नहीं हो सकती, ये बिल्कुल फैक्ट है। हिंदू मुस्लिम प्रभुत्व की राजनीति नहीं हो सकती। हालांकि इन सबके अंदर क्रिटिक्स जो हैं वो अलग-अलग तरीके के बयान उठाएंगे, और मैं इन चीज़ों को जो सपोर्ट कर रहा हूं उसके पीछे भी बहुत सारे एक रीजंस भी हैं, और बहुत सारे लोग इसमें भी कमेंट बॉक्स में आएंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन असलियत में जिस तरीके से Owaisi और बाकी विपक्ष जो है वो शोर मचाता है, और Owaisi का एक ट्वीट कि हिंसा और कत्ल करना गोडसे की हिंदुत्व वाली सोच है और इसी सोच का नतीजा है लिंचिंग।
अब यहाँ Owaisi का जो बयान है वो ये कह रहा है कि हिंदू जो आरएसएस और बीजेपी को सपोर्ट कर रहा है वो सारे के सारे मॉब लिंचिंग को भी सपोर्ट करते हैं, वो सारे के सारे हिंदुत्व को सपोर्ट करते हैं, तो वो एग्रेसिव हिंदू हैं। और उसके बाद जिस तरीके से कि गोडसे के, गोडसे का एक वर्ड इसमें यूज किया गया कि सारे के सारे गोडसे के सपोर्टर हैं, इसका मतलब वो पूरे के पूरे हिंदू समाज को ही गालियां बक रहा है। और कायरता, हिंसा, कट्टर और कायरता, हिंसा और कत्ल कट्टर हिंदुत्व की देन है। तो जिस तरीके से अब ये कट्टर हिंदुत्व की अगर देन है कायरता, हिंसा और कत्ल, तो Owaisi जी से एक सवाल पूछा जाए कि जितनी हिंसा पाकिस्तान में हो रही है मुसलमान के मुसलमान के खिलाफ, या जितनी हिंसा अफगानिस्तान में हो रही है एक मुसलमान की दूसरे मुसलमान के खिलाफ, या जितनी हिंसा अफगानिस्तान सॉरी ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में है, या सीरिया और इराक के अंदर हो रही है, या सोमालिया में हो रही है, क्या वो सारी या हिंदुत्व की देन है, या फिर वो उसे आप धर्म से जोड़कर देखेंगे कि कट्टर इस्लाम भी कायरता, हिंसा और कत्ल जो है वो कट्टर इस्लाम की भी देन है। Owaisi जी से इस बात का सवाल का जवाब पूछना चाहिए। और जब उन्हें अगर इसी चीज को, और यही एक हिंदुस्तान के समाज को बांटने का सबसे बड़ा तरीका होता है, जब आपका भाई, सगा भाई, कभी सीता माता के ऊपर उल्टे सीधे आरोप लगाता है कि कौशल्या माता के ऊपर आरोप लगाता है, शिक्षा सीता माता के ऊपर उल्टा सीधा बोलता है, और जिस तरीके से पंद्रह मिनट मांगे थे कि पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो हम बता देंगे, तो हर कोई पूछता है भाई क्या बताएंगे बताओ। उस मामले में क्या वो कट्टरता, वो कायरता, वो हिंसा के लिए उकसावा गोडसे तुम्हारे पिताजी थे या कोई और था? वो किसकी देन है? असलियत में ये राजनेता हिंदू मुस्लिम एकता की बात तो करेंगे नहीं, क्योंकि इनको हमेशा वोट बांटने हैं। और Owaisi भारतीय राजनीति के उन नेताओं में से है जो बांटने की राजनीति में ज्यादा भरोसा करता है। उसे जितने ज्यादा बटे हुए वोट मिलेंगे वो उतना ज्यादा खुश रहेगा, संतुष्ट रहेगा। यस, उसे मुस्लिम वोट बैंक चाहिए ना, तो अपने आप को मुस्लिम्स का नेता बनाने की कोशिश कर रहा है। और जिस तरीके से वो मुस्लिम्स का अपना नेता बनाने की कोशिश कर रहा है, हिंदू मुसलमान को बांटने की कोशिश तो सबसे ज्यादा तो मुस्लिम नेता कर रहे हैं कि मुसलमान का वोट मुसलमान को मिले और मेरे को सीट मिल जाए। यस, और कई बार मैं इस चीज को कहता हूं कि मुस्लिम्स का सबसे बड़ा दुश्मन अगर कोई है तो वो कोई हिंदू नहीं है, और हिंदू खासकर आरएसएस या बीजेपी नहीं है। मुस्लिम्स का अगर कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो Owaisi और आजम खान जैसे नेता हैं, जो मुस्लिम्स को एक डर दिखाते हैं कि हिंदुओं के अंदर बीच में रह के इस्लाम को खतरा है। उसी मुसलमान को सबसे ज्यादा डर दिखाया था जिन्ना ने, और वैसा ही एक डर दिखा रहे हैं ये लोग। और उस डर को ये लोग बहुत बहुत चालाकी से गोधरा के बारे में तो शोर मचाते हैं, लेकिन मुजफ्फरनगर के अंदर या भागलपुर वाले दंगों में इनकी जबान सिल जाती है। ये लोग बहुत ही अच्छे तरीके से अखलाक से लेकर पहलू खान से लेकर इनके तो शोर मचाते हैं, लेकिन जैसे ही भारत यादव की बात आती है इनकी होंठ सिल जाते हैं। यस, डॉक्टर पंकज नारंग की बात आती है, इनके होंठ सिल जाते हैं। ये इस चीज को इस तरीके से प्रोजेक्ट नहीं कर पा रहे। यस, ये लोग, और जिस तरीके से खुले तौर पर बंगलोर की हिंसा होती है उसमें कौन क्या कहेगा ये बताइए। और जिस तरीके से रोहिंग्याओं के नाम पर हमारे नॉर्थ ईस्ट के लोगों को भगाने की साजिश रची गई, उसमें ये लोग क्या कहेंगे, ये कुछ नहीं कहा जा सकता। इनके पास बांटने की राजनीति असलियत में Owaisi जैसे नेता कर रहे होते हैं। और जिस तरीके से Owaisi खड़े होकर हिंदू समाज के अंदर भी एक डिप्रेस्ड क्लास जो मतलब पिछड़े वर्ग के ऊपर शोर मचाता है, क्यों भाई अपर कास्ट जो तुम्हारा दुश्मन है क्या? अपर कास्ट तुम्हारा दुश्मन है क्या, बताओ? असलियत में बांटने की राजनीति ये नेता कर रहे हैं, और खासकर इसमें सबसे ज्यादा खतरनाक राजनीति ये मुस्लिम नेता कर रहे हैं, और इसमें सबसे ज्यादा जहर घोलने का काम Owaisi करता है। और उसके छोटे भाई के ऊपर जो आरोप है उसके ऊपर चुप्पी साध जाता है। और अगर आप सामने वाले को कट्टर कह रहे हैं तो आपके भाई के बयान लगभग उतने ही जहरीले हैं जितने अगर आप आरएसएस या दूसरी किसी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर कट्टर होने का आरोप लगाते हैं। जब आप इनका आरोप, उन पर आरोप लगाएं तो जो तीन उंगलियां तुम्हारी तरफ है तो उन तीन सवालों का जवाब भी देना शुरू कर दें, ज्यादा बेहतर रहेगा। अगर कोई इंसान, अगर कोई लीडर हिंदू मुस्लिम एकता की बात कर रहा है और उसे लॉजिकली प्रूव करने की कोशिश कर रहा है तो वी शुड सपोर्ट इट। और एक सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन अगर ऐसा कर रही है तो हमें तो वैसे भी उसको सपोर्ट करना चाहिए कि जो आपने शब्दों में कहा उसे ग्राउंड लेवल पर आम आदमी तक उतारिए। ये दबाव बनाना चाहिए कि सर आपने ऐसा कहा तो आम जो आरएसएस का कार्यकर्ता अगर कुछ गलत कर रहा है तो उस पर दबाव हमें बनाना है। वो कैसे बनाएंगे वो देखते हैं, कोशिश करते हैं। तो अपना अपना लॉजिक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप इस मामले में क्या समझते हैं। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप तक इस इंफॉर्मेशन को या वीडियोज़ को पहुंचा सकें। धन्यवाद।